हलो दुस्तों स्वागत है हमारे यूटूब चैनल में और हम लोग बना रहे थे कल्कुलेटर और कल्कुलेटर की सीरीज में यह हमारा तीसरा वीडियो है तो हम लोग ने अभी तक नॉर्मन मोड के कुछ ऑपरेशन्स कर लिए थे कुछ हमने साइन्टिफिक मोड के ऑपरेशन्स कर लिए थे और कुछ ऑपरेशन्स बच्चे हुए थे तो हम लोग उन्हीं कुछ ऑपरेशन्स को अभी कम्प्रीट करेंगे स्क्वार रूट पावर और हम बताएंगे आपको कैसे आप calculator को और भी ज्यादा extend कर सकते हो तो यह सारी चीजे हम लोग देखेंगे और हम लोग चले start करते हैं तो सबसे पहले अगर अभी तक हमारे चैनल को subscribe नहीं किया तो subscribe और comment करें comment करके हमें बताइए कि यह calculator आपको कैसा लगा और आप भी मुझे suggestion दीजिए कि हम अपने calculator को कैसे कैसे हम लोग extend कर सके हैं और हमें बताइए कि हम next project कौन सा बनाएं TK Enter या Python या आप Java में interested थे तो Java में मुझे suggestion दीजिए कि मैं कौन सा project बनाओ तो subscribe करें चैनल को वीडियो को भी like कर दीजिए और हम लोग चले स्टार्ट करते हैं तो अगर मैं अभी अपना calculator चलाता हूं तो हमने क्या किया था हमने calculator में scientific mode बनाया था और यहां पर करने पर हमने factorial वाला काम कर लिया था अगर मैं तीन का factorial लिकालना है तो तीन का factorial आ जा रहा था उसके बाद हमने रेडियन का काम कर लिया था हम डिग्री को क्या कर सकते हैं रेडियन में convert कर सकते हैं एंड नेक्स्ट उसके बाद हम लोग ने क्या किया था रेडियन को डिग्री में भी कर सकते हैं लेड़ सपोस हमने का 10 का रेडि 30 के value मिल जाएगी, even आप cost निकाल सकते हो, तो हम लोग क्या करेंगे, simply ध्यान से देखे, हम लोग यहाँ पे हम लोग लिखेंगे 30, और cost पे क्लिक कर देंगे, तो cost निकल जाएगा, उसी तरह even हम लोग क्या कर सकते हैं, हम लोग 10 की भी value निकाल सकते हैं, तो देखे, यह सारा काम किया था, बचा था हमारा square root and power, ठीक है, तो हम लोग इस वीडियो में यह square root और power को calculate करेंगे, और audio module थोड़ा सा install करेंगे, और बाकी चीज हम लोग देखेंगे कैसा करना, तो सबसे पहले चीज इस वीडियो में हम लोग square root और power को यहाँ पे calculate करते है तो जैसे आप click कर रहो, जैसे मैंने square root पे click किया, तो square root पे click करने पे हमारा यह function execute हो रहा है, calculate sc, scientific calculator का calculate sc function चल रहा है, और sc के अंदर भी square root के लिए हमारा यह else if चल रहा था, तो हमें square root की coding यहाँ पे करना है, और अगर अभी तक आप पहले बार वीडियो देख रहे हो, तो मेरी recommendation है कि आप पहले की दो वीडियो, part 1, part 2 देख लो, तो आपको यह सारी चीज़ समझ में आएंगी, हम लोग क्या किया था, तो square root coding हमें यहाँ करने है, power की coding हमें यहाँ करने है, तो सबसे पहले square root की coding करते है, तो मैं क्या करूँगा, इसको full screen पे करूँगा, main पे double click कर दूँगा, तो यह full screen जाएगा, font को मैं थोड़ा decrease कर लोगा, जिससे आपको visible रहे, ठीक है, तो square root की recording करने है, तो सबसे पहले आपको क्या करना है, क्योंकि जो value आप यहाँ पे लिख रहे हो, जैसे मालो हमें square root निकालना है 50 का, तो जो value आपने यहाँ लिखा, वो value हमने निकालना था, यह देखे, field.get, ex में निकालना था, अब हमें इसी ex का square root निकालना है, तो simply मैं क्या करूँगा, सबसे पहले इस ex को integer में convert कर लोगा, उसके बाद मैं करूँगा, यहाँ पे m math module का मैं function call करूँगा, sqrt, और अपना यह चीज़ पूरा में इसके अंदर कर और हमें दे देगा एक variable में answer, अब इस answer में आ जाएगा, और होगा क्या हम लोगों ने, इन सारे एलिफ के बाद यह लगाया है, तो जो answer में हमारा square root आएगा, simply देखे, पहले क्या गरेगा, text field में जो पुराना data होगा और डिलीट होगा, और नया data answer हमारा add हो जाएगा, त तो simply आप देख पाओगे कि आपका square root निकल जाएगा, जैसे मैंने का 16, और 16 का square root निकल ला है, तो सबसे पहले आप scientific mode पे आईए, और यहाँ पे square root वाले button पे click करें, तो देखे, 4, 4 कभी square root निकल सकते हो, तो actually square root निकलने के लिए, यह expect करता है integer value, तो आप क्या करिए, यह एक ही number चाहिए होता, जैसे हमें square root निकलना है, तो भाई, एक ही number का square root होगा, तो square root निकल जाएगा, हमें अगर factorial निकलना है, तो भी हमें एक ही number का factorial निकलना होता था, 3, या फिर हम लोग 6, जिदने भी आपको operation करना है तो एक ही number use कर रहे था हम लोग आप, but power के लिए आपको power करना है, base और फिर comma चाहिए आपको क्या power करना है, तो मैं जो अपने calculator में क्या करूंगा, base और power इसी format में लोगा, that means अगर आपको power निकालना है, तो सबसे पहले आप base लिखिए, comma उसके बाद power लगाईए, that means अगर मिझे 2,3 करना है, तो आप 2,3 लिखिए, तब ही जाएगा, हमारे expression, ex में जाएगा, ex में जाएगा, इस वाले ex में, इस वाले ex में, 2,3 और मैं क्या करूंगा, power के अंदर मैं, ex को split करूंगा, split करूंगा, ex. split, और split करूंगा, मैं, comma से, ठीक है, तो होगा क्या, जब हम लोगी split कर देंगे, तो हमें यहाँ पर base, power मिल जाएगा, ठीक है, base, power मिल जाएगा, और मैं एक बार print कर सकता हूं, base को check कर लिजे, क्या आया है, और आप print कर लिजे, power को क्या आया है, ठीक है, simply, अब आप अपन scientific mode में आये, और यहाँ पर लिखे, 2,9, और आप क्या करिए, power वाली बटन दबाईए, ठीक है, तो देखिए, 2 आपको base में मिल जाएगा, power 9 में मिल जाएगा, simply, अब आपको क्या करना है, math.paw कर लेना है, यहाँ पर, तो हम कहाएंगा, देखिए, हमने कहा, math.paw, और power में sorry, power में आपको 2 चीज़ दे नहीं है, एक आपको base देना है, तो हम क्या करेंगे, base देंगे, अपना base, बट उसको integer में convert कर देंगे, इसी तरह power देंगे, बट उसको हम convert कर देंगे, और यह हमें answer देगा, तो math का module मैंने M से import किया था, और हम इसको answer में simply रख देंगे, और answer ज करके program दिखाता हूँ, तो आपके अगले simple stop करके, अगर मुझे power calculate भी करना है, तो मुझे 2,5 करना होगा, और फिर मुझे क्या करना होगा, power button क्लिक करना होगा, तो simply देखे 2,5, 2,2 करेंगे, तो 2 power 2, अब आप मैंने यह logic लगा है, आप लोग अपना logic लगा सकते हो, आप ल आप लोग काम कर सकते हो, तो मैंने क्या क्या scientific, देखे, scientific calculator की सारी buttons यहाँ पर execute, हम लें बना लिए और mode भी बना लिया था, जिससे हम क्या कर पा रहे थे, इन सारी scientific operations वाले button को hide कर पा रहे थे, फिर so कर पा रहे थे, और यह normal, अब आप क्या कर सकते हो, क्योंकि मैंने use क्या क्या है, मैं आपको सारी चीज समझाता हूँ कि मैंने use क्या क्या यह बनाने के लिए, ठीक है, तो और आप इसको कैसे extend कर सकते हो, मैं आपको सारी चीज समझाता हूँ, और एक चीज में इसमें और आपको बताऊंगा, जो आप करोगे, extend करोगे, उसके बाद एक चीज में इसमें और बताऊंगा, जिसे हम लोग को करना होगा, इसको और थोड़ा सा इंप्रूफ करने के लिए, ठीक है, तो सबसे पहले देखते हैं, हम क्या करेंगे, हम ने यूज किया है, ये हमारा एक फ्रेम है, ये हमारा सइंटिफीक फ्रेम है, और अगर हमारा एक साइंटिफीक फ्रेम है, तो हमें क्या करना होगा, इफ अगर इस scientific frame है तो हम इस frame में मैंने सिर्फ यहां पर देखे 8 buttons add की हैं अगर आप चाहते हो तो यहां पर 12 button add कर सकते हो simply इसी तरह आप जो भी आपको operation suitable लगे वो operation यहां पर add कर जी वो button add कर जी और input लेके वो operation करके इस पर output दिखा दीजे यह एक चीज हो गई ठीक है और अगर यह एक चीज हो गई तो आप simply देखेगा इसमें अब मैंने तुम मैं अपने हिसाब से मैंने आपको सिखा दिया कि इन buttons को कैसे बनाते इन पर वर करते हैं आप क्या करें इतने पी छोड मत दीजेगा इसमें और भी operations बनाईएगा और इसमें आप frame में add करिएगा आप यह भी एक frame है तो आप क्या कर सकते हो इसमें भी operations आप add कर सकते हो अपने recording source के कुछ operations की मैं थोड़ा सा help दे सकता हूं आपकी जैसे अगर आप यहाँ पर जाओ और आप ideally open कर लो मुझे आपको कुछ दिखाना है तो ideally अगर मैं open करता हूं और मैं math module देखता हूं तो math module देखने के लिए हम लिखेंगे import math और मैं क्या करूंगा लिख दूंगा help और help में टाइप कर दूंगा math enter कर दूंगा तो हम और इस पर click कर देंगे तो देखे यह सारे functions आपको मिल जाएंगे जैसे the eight exponentस आप calculate कर सकते हूं था बहुत सारे functions मैथ मॉडियूल में हम लोग ने देखे रिदि का था पावर पर अंब इसकी धा मैडियक कर दो औरमेंडर आप बहुत सारे functions और चाहां पे करो यहां से वहां पर अपने calculator में implement कर दो मैंने सिर्फ देखिए आठ चीज साइंटिफिक के यहां पर एड़ गी और मैंने चार operations यहां पर नॉर्मल गड़े बट आप इस पर और log log के लिए भी आप एड़ करोगे और इस calculator को क्या करोगे इसको extend करोगे ठीक है तो extend एक चीज़ मैं और बताता हूं देखिए ध्यान से एक चीज़ जब महाली जीए अभी आप keyboard से अगर आप अपरेट कर रहे हो तो perfect आपका काम कर रहा है माउस से लेकिन लेड़ सपोज आप अगर keyboard से काम करना जाओ आपने लेखा 1 प्लस 2 और जब आप करोगे तो देखे काम नहीं हो रहा है एंटर पे यह वाली equal बटन नहीं क्लिक हुई और हम चाहते हैं कि भीया हम 78 प्लस 3 कर रहे हो जैसे इंटर कर अपने आप से यहां पर आंसर जाए यह equal बटन खुद से क्लिक हो जाए तो मैं क्या करता हूं यह coding करने जा रहा हूं मैं देखे करने क्या जा रहा हूं यह अड़ा नगता है आप क्या कर सकतो है यहां पर भी जहां आपका यह बाहँ कहता है यहां आप क्या कर अपने विंडो को byंड गर दो आप गर रंत करने में यहां पर event रहो हुँ आप इंडल करना चाहते हो तो मैं रितरन कर एंडल करूं यह जैसे आप अपने frame पर अपने पुरी window पर जैसे आप enter दबाऊगे तो इसके अंदर जो 꿈心 हम देंगे ऐन्टर clicked मैं यह function call होजाएगा अपने तो जैसे आप wonder दबाऊगे फोन पर यह function काॉल जाएगा और अगर यह function call हो गया तो मैं क्या करूंगा फॉंक्शन आलोंगा enter clicked देखेंगा enter click और simply जैसे यह function यहां से call होगा हम क्या करेंगे देखेंगा हम क्या करेंगे अपना KLC वाला click button function कॉल कर लेंगे यह वाला basically कौन सा function अपना ऊपर चलते ऊपर चलते अपना यह वाला function कॉल कर लेंगे click button function और इसको हमें देना event एक event का object देना है तो simply हम क्या करेंगे एक object बना के पास कर देंगे अपने इस वाले function में देखते हैं कहाँ पर यहाँ पर तो हम लोग एक event का object बना लेंगे तो e is equal to event और एक चीज़ बहुत important step है हमें करना क्या होगा कि हमें इस event के visit में अपने equals button रखनी होगे एक्चली यह ऐसा क्यों करना होगा और फिर हमें e pass करना होगा देखते हैं एक्चली जब event आएगा देखे जब यह function call होगा यह वाला तो यह event लेगा और इस event से वह visit निकालेगा जो button आप क्लिक करोगे और फिर वह बी में रखेगा तो इसका मतलब अगर हम इसको manually call कर रहे हैं देखे हम अगर इसको manually call रहे हैं event जो बना रहे हैं इसमें जब equal button रख होगे तो six हो जाएगा फिर आप normally यहां पर आप ऐसे कम एक चीज़ हो रहे है कि जैसे आप focus हो जैसे इस पे आप लिख रहे हो उस समय आप enter कर रहे हो और अगर आप बाहर हो जैसे मालों फिलाल तो आप बाहर नहीं हो लेकिन अगर आप फिर से rerun करते प्रोग्राम तो इस इसके लिए जो मैं बाइट ने मैं विड़्ो पर किया था इसको मैं मैं स्टेक्स फ्पिल्ड पर कर दोंगा simply राइट लिक करोंगा अब अगर अगर बाहर होगे और कर तो नहीं काम होगा क्योंकि अब आपने बाइन टेक्स फिल्ड के एंट्र को किया अगर आप 3 प्लस 6 यहां पे रोगे तो आपका काम होगा अधरवाई यह काम नहीं होगा इसी तरह आप यहां पे backspace को bind कर सकते हैं वैसे backspace तो अल्री बाइंड है कोई दिखकत नहीं तो 5 अब आप operation perform करते हो 5 plus 6 enter 11 plus 9 enter plus 6 enter ठीक है तो यहां पे हमने क्या किया एंटर से भी काम कर लिया और हमारा अब scientific calculator एक्दम complete है अब हमें audio लगाना है audio के लिए हम लोग क्या करेंगे next video बनाएंगे और next video में हम लोग देखेंगे audio कैसे लगाना है मैं आपको बता देता हूं एक बाद demo की audio कैसे हम लोग बनाएंगे हम लोग क्या करेंगे audio बनाने के लिए simply हम लोग यहां एक option देंगे audio का अगर audio आप चेक कर दोगे तो one click करोगे तो यह speak भी करेगा one plus two equals आपका जो answer होगा वो भी speak करेगा ठीक है बट कोई अगर audio नहीं सुनना चारा है तो हम यहां पर क्या करेंगे उस audio को अंचेक कर देंगे जैसे अंचेक कर देंगे तो normal आपका काम करें अगर आपको audio चाहिए तो आप यहां पर इसको click करके audio भी कर सकते हो या आप male female भी कर सकते हो उसका भी हम लोग option बना लेंगे इसको extend करने तो next video में हम लोग audio लगाएंगे और इस calculator को complete करेंगे जिससे कि हम लोग next videos upload कर पाएंगे अगर आपको एक calculator अच्छा लगा अगर आपको कुछ सीखनों को मिला तो आप क्या करिए वीडियो को like करिए share करिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए thank you for watching this video bye bye